दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम घर बैठे बैठे one card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पूरा का पूरा प्रोसेस कि कैसे आपको वन credit card के लिए अप्लाई करना है। एक बार मैं आपको ये स्क्रीन पे भी दिखा देता हूँ कि कहाँ अप्लाई करना है, किस पे क्लिक करना है। ये पूरा का पूरा प्रोसेस स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक कि कैसे आप घर बैठे बैठे इस वन credit card के लिए अप्लाई कर सकते हो, ये पूरा का पूरा प्रोसेस इस वीडियो में हम देखेंगे। लेकिन ये सारा का सारा प्रोसेस हम देखेंगे वीडियो के अंत में। अप्लाई कैसे करना है ये तो दो मिनट का काम है, ये कोई भी आपको बता देगा। लेकिन सबसे पहले क्या हमें ये वन credit card लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, भाई इसके फीचर्स क्या हैं, कितना मुझे ये कैशबैक देगा। और अगर मैं इसकी बात करूं कि इसे मैं अगर कंपेयर करूं मतलब भारत में किसी भी दूसरे बैंक के किसी भी credit card से, तो क्या मुझे वन credit card लेना चाहिए या फिर मुझे कोई भी दूसरा credit card लेना चाहिए। मेरा मेन मकसद इस वीडियो में ये रहेगा, ठीक है। हम इसमें ये देखेंगे कि भाई कितना मुझे कैशबैक मिल रहा है, भाई ये credit card, ये जो one card है, ये लेने का फायदा है या नहीं है। बहुत सारे लोग बहुत शोर मचाते हैं कि one card बहुत आसानी से मिल जाता है, इससे आपका सिबिल स्कोर अगर नहीं भी है, खराब भी है तो भी मिल जाता है। पहली चीज, अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो इस दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं, कोई भी ऐसा बैंक, कोई भी ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं बना आपको जो लोन दे दे। प्लीज ये जो यहां से खाली लोग हैं इनके चक्करों में मत पड़ा करो, आप खुद एक समझदार हो, ठीक है। मान लो एक बैंक को छोड़ो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को छोड़ो, एनबीएफसी को छोड़ो, सबको छोड़ दो, आप खुद समझदार हो। दो व्यक्ति भी है ना, मान लो आप और मैं ही हैं, मान के चलो कि आपने मेरे से पचास हजार रुपये लिए और आपने मेरा पैसा मुझे नहीं लौटाया, तो मेरी नज़रों में आपका सिबिल स्कोर खराब हो गया। आप खुद ये मान के चलो कि अगर दोबारा आप मेरे पास पैसा मांगने आओगे, क्या मैं आपको पैसा दूंगा? नहीं दूंगा। जब एक इंसान आपको दोबारा पैसा नहीं देगा तो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या किसी भी बैंक की बात करूं या एनबीएफसी की बात करूं, क्या वो खराब सिबिल स्कोर होने पे किसी को दोबारा से कोई लिमिट दे देगा? तो ये बेफजूल की बातें हैं। इसमें आप किसी भी एडी गेडी वीडियो के चक्कर में मत पड़ा करो कि भाई अगर सिबिल स्कोर खराब भी है तो भी भैया ये one card वाले जो हैं आपको credit card इशू कर देते हैं, ऐसा कर देते हैं, वैसा कर देते हैं। पूरा का पूरा एनालाइज करेंगे भाई क्या इसकी कहानी है, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बिल्कुल स्टार्टिंग से लेकर के एंडिंग तक सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। देखो, सबसे पहले ये जो one card है ना, ठीक है, ये दो कंसेप्ट पे चलता है। पहला ये बोलते हैं कि अगर आपका सिबिल स्कोर वगैरह सब कुछ अच्छा है, आप एकदम शानदार कस्टमर हो, तो हम आपको मेटल का credit card इशू कर देंगे। यानी जो आपको ये आपके पास कोई भी credit card जब आता है तो वो credit card हम आपको मेटल का देंगे, मेटल का, यानी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और दूसरी तरफ ये बोलता है कि अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है या फिर मान के चलो कि हम आपके शहर में अवेलेबल ही नहीं है अभी, मैं बताऊंगा सारी की सारी चीज़ें। चलो पहले ये मान लो कि अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो उस केस में फिर हम आपको प्लास्टिक का जो credit card है ये one card ये इशू करेंगे। ठीक है जी, कोई बात नहीं। अब बात ये आती है भाई, चाहे आप मेरे को मेटल का कार्ड दो या फिर आप मेरे को कोई भी कार्ड दो, इससे मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा? अगर मेरा कार्ड बहुत प्यारा दिख रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत खूबसूरत दिख रहा है, तो इस चीज़ से मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा? आप कैशबैक कितना दे रहे हो, मेरा पैसा मंथली कितना बचा पा रहे हो, आप पहले ये बताओ। कार्ड मुझे मेटल का मिले या किसी भी चीज़ का, कौन सा मेरे को ये तो है नहीं कि सोने का कार्ड दे रहे हैं या फिर मेरे को प्योर एकदम डायमंड का कार्ड दे रहे हैं जो मैं कहूँ कि वाओ बहुत अच्छी बात है। मेटल का कार्ड है भाई, चाहे प्लास्टिक का दो, मेटल का दो, चाहे कागज का दो, चाहे वर्चुअल दो, मुझे क्या फर्क पड़ता है? मेरा मंथली पैसा कितना बचेगा उस चीज से मुझे फर्क पड़ना चाहिए। इस चीज से फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि मेटल का कार्ड है। बहुत सारी वीडियोस बना रखी है कि मेटल का कार्ड मिलेगा आपको, मेटल का कार्ड मिलेगा, तो क्या फर्क पड़ता है मेटल का कार्ड मिलेगा या फिर प्लास्टिक का कार्ड मिले। खैर अब इनका कंसेप्ट है तो हमें समझना जरूरी है। मेटल का कार्ड उन लोगों को मिलेगा जिनका सिबिल स्कोर परफेक्ट है। अब प्लास्टिक का कार्ड उनको मिलेगा जिनका सिबिल स्कोर या तो खराब है। अगर सिबिल स्कोर खराब है तो ये one card बोलता है कि उन्हें हम जो ये one card है वो तभी इशू करेंगे जब वो एक एफडी कराएगा। यानी कहने का मतलब कि आपका सिबिल स्कोर मान लो खराब है तो ये one card वाले कहेंगे कि आप एक एफडी कराओ। एफडी कम से कम पाँच हज़ार रुपये की होनी चाहिए, ये बोलते हैं कम से कम पाँच हज़ार की होनी चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा तो फिर आपकी मर्जी है, जितने की मर्जी आप एफडी करा लो, ठीक है। अब मान के चलो कि आपने दस हज़ार रुपये की एफडी करा ली, ठीक है, तो वो दस हज़ार रुपये की एफडी इनके पास एक तरह से ब्लॉक हो गई, ठीक है। उसके ऊपर ये आपको ब्याज देंगे, ब्याज देंगे ये साढ़े छः परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से, ठीक है। मान लो आपने दस हज़ार रुपये की एफडी कराई तो दस हज़ार रुपये की ही लिमिट आपको ये बना के दे देंगे, यानी जितने की एफडी है हंड्रेड परसेंट उतनी ही आपके इस credit card की लिमिट ये लोग बना करके दे देंगे। अच्छा, ये बोलते हैं कि अगर आप पचास हजार रुपए की एफडी कराते हो या पचास हजार से ज्यादा की एफडी कराते हो तो उस केस में भी फिर हम आपको मेटल का ही credit card देंगे। लेकिन मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि भाई मेटल का मिले, प्लास्टिक का मिले, ये चीज़ तो क्लियर है ना। मोटी मोटी बात घुमाने की छोड़ दो, ये चीज़ तो क्लियर है ना कि जिसका सिबिल स्कोर ठीक है उसे ही अनसिक्योर्ड ये लोग लिमिट देंगे। अनसिक्योर्ड का मतलब यानी मुझे कोई भी चीज़ गिरवी नहीं रखनी। अगर मेरा सिबिल स्कोर खराब है तो इसका मतलब ये साफ है कि मेरे को एफडी करानी पड़ेगी और एफडी के अगेंस्ट ही मेरे को ये लोग लिमिट दे रहे हैं। तो इसमें क्या नई बात है, इसमें कौन सी ऐसी चीज़ आ गई कि one card सबको मिल जाता है या फिर one card सबको ही दे देता है, जिसका सिबिल स्कोर खराब है उसको भी मिल जाता है। ये तो कोई नई बात नहीं है। अगर मैं आज की डेट में भारत के बढ़िया से बढ़िया बैंक में भी चला जाऊं, चाहे मैं आईसीआईसीआई, एसबीआई, एचडीएफसी में भी चला जाऊं और वहां कोई शानदार से शानदार credit card भी अगर अप्लाई करना चाहूं और मेरा सिबिल स्कोर एकदम रत्ती भर खराब भी है तो भी मैं एक एफडी करा सकता हूं और एफडी के अगेंस्ट में कोई भी बढ़िया से बढ़िया credit card भी ले सकता हूं। इसमें क्या नई बात है कि one card कुछ अलग दे रहा है? बस वीडियोस बनी पड़ी हैं, बनी पड़ी हैं, one card सबको मिल जाता है, one card ये बन जाता है। भाई प्लीज़ प्लीज़ थोड़ा रहम खाओ और अच्छे से पढ़ाना शुरू करो लोगों को, ठीक है? तो मतलब ये मतलब हद हो जाती है लोगों की जब ये बोलते हैं कि सबको one card मिल जाता है, ऐसा हो जाता है। एफडी के अगेंस्ट तो कोई भी बैंक दे देगा, तो मैं one card ही क्यों लूँ जब मेरे को करानी ही एफडी है। अगर मान लो मेरा सिबिल स्कोर अच्छा नहीं है और मेरे को करानी ही एफडी है तो मैं अच्छे से अच्छा credit card लूंगा भाई, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार की वहां पर मैं एफडी करा लूंगा और उसके अगेंस्ट में मैं लिमिट ले लूंगा। हालांकि मेरे को बैंकों के अंदर अमूमन ये देखा गया है कि अगर मैं दस हज़ार रुपये की एफडी कराता हूँ तो मेरे को सात से आठ हज़ार रुपये की लिमिट मिलती है। बस इस केस के अंदर क्या है कि दस हज़ार की एफडी कराऊंगा तो दस हज़ार की ही लिमिट मिल जाएगी। लेकिन भाई कैशबैक तो अभी हम आगे देखेंगे ना कि कितना दे रहा है। कैशबैक अगर ये बहुत शानदार दे रहा है तब तो फायदा है, अगर कैशबैक कुछ दे ही नहीं रहा है तो फिर मैं लिमिट का करूंगा क्या? अच्छा दस हज़ार की एफडी कराने के बदले भले मेरे को पंद्रह हज़ार की एफडी दे दे, ठीक है। अच्छा, अब काफ़ी लोगों का ये भी देखा गया one card में, क्योंकि नई नई कंपनी है तो भारत के हर शहर में नहीं है। मान के चलो आप किसी स्मॉल सिटी में रहते हो या फिर मतलब एक तरह से आप मेट्रो सिटी में नहीं रहते और आपके शहर के अंदर अभी one card का कोई भी ऑफिस नहीं है, तो उस केस में भी भले ही आपका सिबिल स्कोर चाहे कितना अच्छा हो, ये बोलेंगे कि आपको एफडी के अगेंस्ट में ही one card लेना पड़ेगा। उसका सिंपल सा कारण ये है कि मान के चलो कि आपके शहर में one card का कोई ऑफिस नहीं है, ठीक है, और कल को आपके शहर में कोई कस्टमर one card के लिए अप्लाई करता है और वो पचास एक हज़ार रुपये one card के यूज़ कर लेता है और कल को one card का पैसा वापस नहीं लौटाता, तो इस केस में one card इस व्यक्ति से रिकवरी कैसे करेगा? क्योंकि उनका ऑफिस तो आपके शहर में है नहीं, तो बंदा कहां से भेजेगा रिकवर करने के लिए पैसा? इसीलिए वो एफडी के अगेंस्ट में ज़्यादा जोर देते हैं कि आप पहले एफडी कराओ और उसके अगेंस्ट में आप one card ले लो, क्योंकि कल को अगर आप डिफॉल्ट कर भी देते हो तो बैंक के पास आपकी एफडी पड़ी है ना अपना पैसा रिकवर करने के लिए। तो ये दो कारण बैठते हैं। पहला तो ये हो गया कि अगर आपके शहर में one card का ऑफिस नहीं है, और दूसरा ये हो गया कि आपका सिबिल स्कोर अगर खराब है तो उस केस में आपको एफडी के अगेंस्ट ही one card लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके शहर में one card का ऑफिस भी है और आपका सिबिल स्कोर भी एकदम शानदार है तो बिना कोई चीज़ गिरवी रखे, बिना कोई एफडी वेफडी कराए आपको अनसिक्योर्ड एक तरह से ये one card का जो कार्ड है ये मिल जाएगा। अच्छा, बाकी वो चीज़ होगी कि पचास हज़ार से अगर ज़्यादा की एफडी कराओगे तो वो मेटल का ही फिर आपको credit card इशू करेंगे, लेकिन इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेटल का मिल रहा है या कैसे मिल रहा है, ठीक है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। इसके आगे अभी मैं आपको बताऊंगा कि कितने reward points ये दे रहे हैं, बट पहले और थोड़ी जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं one card की वो देख लेते हैं। इसके बाद ये बोलता है कि मान लो आपके पास one card आ गया, ठीक है। अब one card आने के बाद मान लो आपके पास मेटल का ही मिल गया आपको, आपने पचास हज़ार से ज़्यादा की एफडी कराई, या फिर मान के चलो कि आपका सिबिल स्कोर परफेक्ट है और आपको मेटल का ये वाला credit card इशू हो गया। अब कल को आपने इस credit card को गुम कर दिया, या फिर दूसरा केस ये ले लो कि छः महीने से पहले ही आप कह रहे हो कि मेरे को ये वन credit card बंद कराना है, तो अगर आपके पास मेटल वाला credit card है और इन दोनों केसेस में से कुछ भी होता है तो आपको तीन हज़ार रुपये की पेनल्टी देनी पड़ेगी, क्योंकि इन्होंने बहुत शानदार आपको मेटल का कार्ड दिया भाई कि आप लोगों को दिखा सको, शो ऑफ कर सको, लेकिन इस चीज़ से कोई फ़र्क पड़ता नहीं है कि मेटल का है या किस चीज़ का है। या तो भाई ये सोने वोने का देते तो एक अलग बात थी।
अच्छा, इसके अलावा अगर मान लो आपने छः महीने से पहले प्लास्टिक का कार्ड ही लिया है और बंद कराना चाहते हो छः महीने से पहले तो पाँच सौ रुपये की फ़ीस है, और प्लास्टिक का कार्ड अगर आपने गुम कर दिया और चेंज कराना चाहते हो तो फिर एक सौ पैंतालीस रुपये की फ़ीस पे करनी पड़ेगी। अब आते हैं मेन बात पे। जो मेन बात है वो अब शुरू होगी, ठीक है, कि प्लास्टिक का मिले मेटल का मिले, छोड़ दो उस चीज़ को। <coughs> सॉरी भाई, रिवॉर्ड पॉइंट कितने मिलेंगे महीने में, मेरे पैसे कितने बचेंगे, पहले मुद्दे की बात तो ये है ना। मुद्दे की बात तो भाई मैं credit card लेना क्यों चाहता हूं, कोई भी इंसान credit card लेना क्यों चाहेगा कि भाई मेरा पैसा कितना बचेगा महीने में। रिवॉर्ड पॉइंट्स ये बोलते हैं कि भाई पचास रुपए का अगर खर्चा करोगे तो हम आपको वन रिवॉर्ड पॉइंट देंगे। यानी कहने का मतलब पचास रुपए की कैलकुलेशन से नहीं समझते हम, सौ रुपए की कैलकुलेशन से समझते हैं ताकि आसान हो जाती है कैलकुलेशन करनी। यानी सौ रुपये का अगर मैं खर्चा करता हूँ कहीं पे भी तो मेरे को दो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। ठीक है जी, बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू कितने के बराबर है? एक रिवॉर्ड पॉइंट की जो वैल्यू है वो दस पैसे के बराबर है सिर्फ। यानी अगर मैं सौ रुपये का खर्चा करता हूं तो मेरे को सिर्फ 20 पैसे का कैशबैक मिलेगा, यानी 0.20% का कैशबैक। यानी अगर मैं कोई भी खर्चा करता हूं, अब ये चीज कान खोल के सुन लो प्लीज, ये भूल जाओ कि one card सबको मिलता है। कोई भी भैया एफडी कराओगे तो बैंक बड़े से बड़े बैंक में भी ले लो, कोई भी शानदार से शानदार credit card ले लो एफडी के अगेंस्ट में। ये कोई बात नहीं हुई कि one card सबको मिल जाता है और बहुत आसानी से मिल जाता है और one card ही आपकी नैया पार लगाएगा, आपका सिबिल स्कोर एकदम ठीक कर देगा, कोई भी credit card कर देगा। आप एफडी के अगेंस्ट में आईसीआईसीआई बैंक का ले लो, आप एफडी के अगेंस्ट में एक्सिस का ले लो, एफडी के अगेंस्ट में एसबीआई का ले लो, किसी का भी ले लो, आप एफडी के अगेंस्ट में कोई भी credit card ले लो, उसको यूज करो, भले ही वो सिक्योर्ड है credit card, लेकिन आपका सिबिल स्कोर वो भी ठीक करेगा। ऐसा कुछ भी नहीं है कि one card कुछ अलग ही ऊपर से आया हुआ है और मतलब भगवान की दया से कुछ आपके पास आ गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। one card ऐसा कुछ भी नहीं है। बस हाँ, कुछ लोग बेच रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आपको कुछ ऐसा नहीं है। जो चीज़ अच्छी है तो अच्छी है, जो चीज़ बुरी है तो बुरी है। मेरे को कुछ वो नहीं है कि आप ये मैं यहाँ पे इसको बेचना शुरू करूँ या ऐसा कुछ शुरू करूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आप इस चीज़ को समझो कि सिर्फ 0.20% का कैशबैक, ठीक बात है कि one card lifetime free है, कोई joining fees नहीं है, कोई annual fees नहीं है, लेकिन ऐसे दूसरे भी बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स हैं जो lifetime free है। हमने पीछे अभी बिल्कुल डिटेल वीडियो बनाई थी कि best lifetime free credit cards, उसके अंदर मैंने टोटल छह क्रेडिट कार्ड्स बताए थे, जिसके अंत में मैंने आपको कहा था कि आईसीआईसीआई बैंक का अमेजोन जो credit card है, जो एक तरह से सबसे शानदार credit card है, भैया तीन परसेंट का कैशबैक देता है अगर आप नॉन प्राइम मेंबर हो, और प्राइम मेंबर बन गए तो पांच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक, जितना मर्जी आप सामान खरीदो अमेजोन से, भैया पांच पांच परसेंट का ये कैशबैक बांट रहे हैं, ये पागल है, ये क्रेडिट कार्ड्स पागल हैं। यहाँ पे आप खुद सोच के देखो कि एक तरफ तो आप आई ये वाला credit card लेते हो, सौ रुपये का खर्चा करते हो, आपको पाँच रुपये का कैशबैक मिलता है। यहाँ आप सौ रुपये का खर्चा करोगे आपको सिर्फ बीस पैसे का कैशबैक मिलेगा, सिर्फ बीस पैसे। यार कोई बकवास से बकवास भी credit card अगर lifetime free है ना, वो भी वन परसेंट का कैशबैक दे देता है, लेकिन ये लोग कितना दे रहे हैं, सिर्फ zero point two zero percent का कैशबैक। तो मतलब कैशबैक बहुत कम है। मैं पर्सनली नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप मेटल का लो या ये करो वो करो, उस चीज़ से फ़र्क भी नहीं पड़ता, ठीक है। अच्छा, इस चीज़ में आगे ये बोलता है कि कोई भी अपर लिमिट नहीं है reward points की, यानी ये लोग आ, बड़ा एक्सप्लेन कर रहे हैं कि कोई भी अपर लिमिट नहीं है, आप जितने मर्जी reward points इकट्ठे कर लो, कोई ऐसा नहीं है कि महीने में दस हज़ार ही reward points कर सकते हो, या कुछ कुछ credit cards होते हैं ना कि लिमिट लगा देते हैं। भाई आप कुछ reward points दोगे तो ही तो ना मैं रिवॉर्ड पॉइंट इकट्ठे कर पाऊंगा। आप सौ रुपये का खर्चा करने पर मेरे को दो ही रिवॉर्ड पॉइंट दे रहे हो, मैं मतलब करोड़ों रुपये खर्च करूंगा तब जाके मेरे कुछ एक दो हज़ार रुपये का कैशबैक बनेगा। आप रिवॉर्ड पॉइंट दोगे तो ही तो ना अपर लिमिट अपर लिमिट लगाओगे कुछ उसके ऊपर। तो ये वाले फीचर का मैं क्या करूं, बल्ले दे के एक फीचर ये ठीक है, hundred percent fuel surcharge waiver, क्योंकि अमूमन सारे बैंक ये बोलते हैं कि वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलता है। कई बार क्या होते हैं, कुछ क्रेडिट कार्ड्स बहुत क्लेवर होते हैं, जैसे फ्यूल सरचार्ज होता क्या है, मान लो मैंने सौ रुपये का पेट्रोल पंप पे पेट्रोल डलवाया, ठीक है, अब मैंने credit card से पेमेंट कर दी, तो बैंक उसके ऊपर ना सरचार्ज लगाता है। अब सरचार्ज कई बैंक वन परसेंट लगा देते हैं, कई बैंक दो परसेंट लगा देते हैं, कई बैंक तीन परसेंट भी लगा देते हैं। यानी अगर मैं credit card से पेमेंट करूँ और कोई बैंक तीन परसेंट लगा दे तो मेरे credit card से एक सौ तीन रुपये कट जाएंगे। फिर बैंक अलग से एक फीचर दे देता है कि one percent fuel surcharge waiver, यानी कि सौ का तेल डलवाया तो इस पर एक रुपये का सरचार्ज वेवर मिल गया, यानी कि एक सौ तीन तो कट गए, इसमें एक रुपए की छूट दे दी तो यानी एक सौ दो तो फिर भी कटे, समझ गए बात को। लेकिन कुछ कुछ बैंक होते हैं वो वन परसेंट ही काटते हैं, यानी एक सौ एक ही काटते हैं, एक रुपये का डिस्काउंट दे देते हैं, तो सौ रुपये का तेल डलवाने पे सौ रुपये ही कटते हैं। तो डिपेंड करता है कि कुछ कुछ बैंक सरचार्ज ज़्यादा देते हैं। तो इन्होंने यहाँ साफ ही लिख दिया भैया hundred percent fuel surcharge waiver, surcharge चाहे कितना भी लगे वो आपका नहीं देना, यानी सौ का तेल डलाओगे तो सौ रुपये ही आपके जो क्रेडिट कार्ड्स हैं वो कटेंगे, ठीक है। बाकी एक कॉन्टैक्टलेस credit card फैसिलिटी है, वही टैप एंड पे वाली पाँच हज़ार रुपये तक, तो इसका हम क्या करें, वो हर कोई देता है, ठीक है। बाकी one card के पांच बैंकों के साथ टाई अप हैं, B O B financial, C S B bank, Federal Bank, S B M bank और साउथ इंडियन बैंक। इनमें से कोई भी बैंक आपको डिपेंड करता है कि किसी भी बैंक के साथ जो है, मतलब जैसे मान लो आपको ये one card मिला, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है one card, ठीक है, हो सकता है कि आपको बीओबी फाइनेंशियल इशू कर दे, हो सकता है बीओबी ना करके आपको सीएसबी बैंक की तरफ से इशू होकर के आ जाए, तो वो पांच बैंक के पांचों के साथ कोई भी आपको इशू कर सकता है, ठीक है। अच्छा, एक ये बोलते हैं कि ना फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं टॉप टू कैटेगरी के ऊपर, टॉप टू कैटेगरी के ऊपर फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं। अब फाइव एक्स का मतलब क्या है, जैसे कि ये बोलते हैं कि अभी तक ये सौ रुपये का खर्चा करने पर आपको ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो रुपीज़ का कैशबैक दे रहे थे, यानी बीस पैसे का कैशबैक दे रहे थे।
लेकिन ये बोलते हैं कि आप ना दो categories में, यानी जैसे मान लो आपने महीने में पाँच छः अलग अलग जगह खर्चा करा, ठीक है, लेकिन जो उसमें टॉप टू categories थी जिस पे आपने सबसे ज़्यादा खर्चा करा, उन दोनों categories पे आपको फाइव एक्स reward point मिलेगा। फाइव एक्स किसका? ये बीस पैसे का फाइव टाइम्स, यानी उन दो कैटेगरी पे आपको सौ रुपये का खर्चा करने पर वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। तो अभी कौन सा इन्होंने बहुत ज़्यादा तीर चला दिया, मैं वही बता रहा हूँ, बेकार से बेकार भी lifetime free credit card one percent का तो दे ही देता है। आप मतलब इस चीज़ को समझो कि टॉप टू कैटेगरी के ऊपर वन परसेंट का कैशबैक है, बाकी सब पे तो सिर्फ बीस पैसे का ही कैशबैक है, तो कुछ खास कैशबैक हमें यहाँ पे नहीं मिल रहा, ठीक है जी। अब ये सारी की सारी चीज़ें हो गई और अंत में ये है कि कुछ एक ऑफर्स हैं, ठीक है, जो ये credit card देता है। मैं एक बार आपको इसको ना क्रोम पे दिखा देता हूँ, ये इसकी साइट पे ले जाके, ठीक है। ये one card है, यहाँ पे इन्होंने ये बोल रखा है कि ऑफर वाले सेक्शन में जाओगे, अगर आपके पास one card है तो देखो यहाँ पे इसने लिखा है कि जोमेटो पे ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी इसकी भी आगे फिर टर्म एंड कंडीशन है। ये ऑफर जो है इकतीस अगस्त तक वैलिड है, यानी नए नए ऑफर्स ऐड होते रहते हैं, बस आप इस पर चेक कर लेना, जोन सा ही महीना चल रहा होगा उस पर लिखा होगा भाई इस तारीख तक ये वैलिड है। लेकिन यहाँ पे नुकसान ये है कि अगर आप ये बीस परसेंट का लगाओगे, इसकी भी टर्म एंड कंडीशन होएगी, तो ऑलरेडी अगर कोई जोमेटो पे कुछ ऑफर चल रहा है तो आप वो क्लब नहीं कर सकते, यानी या तो ये ले लो या फिर जोमेटो वाला ले लो। अब अमूमन यही देखा गया कि ये जोमेटो हो गया, ये स्विगी हो गया, इनके ऊपर ऑलरेडी पहले से ही कुछ ना कुछ ये तो चल ही रहा होता है कि सौ रुपये, दो सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये ये डिस्काउंट चल ही रहा होता है, तो इतना कुछ ये खास है नहीं, ठीक है। जैसे ब्लिंकिट हो गया और ये एजुकेशन होगी, बाकी फ़ोन पे फ़ोन पे एडवर्टीजमेंट ज़्यादा है ब्रांड्स के साथ, और ये सारे के सारा इनका ये ऑफर वाला सेक्शन है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो। बाकी कुल मिला के अगर हम कंक्लूजन की बात करें तो एक बार मैं आपको पूरा प्रोसेस तो बता ही देता हूँ कि one card के लिए कैसे अप्लाई करना है, क्योंकि कई लोगों को होता है कि भैया मेटल वाला कार्ड होना चाहिए, तो प्रोसेस मेरा बताना फ़र्ज़ है, आप फटाफट से देख लेना, आपकी नॉलेज के लिए देख लेना भी कैसे अप्लाई होता है और क्या सारी की सारी चीज़ है। रेस्ट इज़ योर चॉइस, ठीक है। मेरी तरफ से मैंने अपना एक जेन्युइन फीडबैक जो मेरे को लगा, जो मुझे देना चाहिए था, वो मैंने यहाँ पे दे दिया। अच्छा, लेकिन करें क्या इसके बदले, क्या करें, ठीक है। तो देखो, एक आईसीआईसीआई का अमेजोन मैंने आपको बताया lifetime free है, एक आईसीआईसीआई का ना प्लेटिनम credit card है, जो credit card के नाम पे कुछ भी नहीं है, मतलब कोई फीचर है ही नहीं उसका, तो कुछ वैसा वैसा सा ये credit card है। तो मतलब मैं ये कहूँगा कि चाहे ये ले लो भाई, लेकिन मतलब ठीक है, चलो अब आप देख लेना। बाकी मैं तो वैसे पर्सनली यही सजेस्ट करूँगा कि आईसीआईसीआई का अमेजोन credit card ले लो, lifetime free है, नॉन प्राइम मेंबर भी रहोगे तब भी तीन परसेंट का कैशबैक है, और अगर अमेजोन प्राइम की मेंबरशिप है वो चौदह सौ निन्यानवे वाली, तब अमेजोन पे कुछ भी खर्चा करो पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। बहुत बढ़िया credit card है। अगर कुछ पैसे लगाना चाहते हो तो एक एसबीआई का कैशबैक credit card ले सकते हो, अगर कुछ annual fees ज़रा मरा सी भर सकते हो तो, या फिर एचडीएफसी बैंक का मिलेनिया credit card ले लेना, ठीक है। मतलब ये क्रेडिट कार्ड्स हैं भाई, अच्छे हैं अगर आपको लेना ही है। अगर नहीं मिलता, सिबिल स्कोर ख़राब है, ये तीनों मिल जाएंगे एफडी के अगेंस्ट में। एफडी कराओ, उसके अगेंस्ट में जितने की एफडी कराओगे सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट जो भी लिमिट मिलेगी ले लो, यूज़ करो उसको, क्या दिक्कत है, एफडी तो आपकी ही है, पड़ी है बैंक के पास, पड़ी रहने दो। तो वो सारी की सारी चीज़ है। बाकी ये एक वो था, और लास्ट में बस आपसे एक यही रिक्वेस्ट करूँगा कि जब बहुत डिटेल में आप रिसर्च करते हो तो बहुत मेहनत लगती है। तो अगर आपकी लाइफ में ज़रा सा भी वैल्यू एडिशन हुआ इस वीडियो को देखने के बाद तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। अब एक बार ये देख लेते हैं कि इसका जो पूरा प्रोसेस है one card apply करने का, वो हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अब वन credit card apply करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाकर one card metal credit card ये वाली एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नीचे गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन पर वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी भेजा जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर वेरीफाई ईमेल आईडी में आपको अपनी जो भी ईमेल आईडी है वहाँ से आपको यहाँ पर साइन अप कर लेना है। फिर नेक्स्ट पेज पर आपको अपना एम पिन सेट करना है। एम पिन एक तरह से आपकी इस ऐप का पासवर्ड हो गया। चार अंकों का कोई भी पासवर्ड आप सेट कर सकते हो। ऊपर एम पिन एंटर करना है। नीचे कंफर्म एम पिन में सेम एम पिन एम पिन आपको एंटर करना है। उसके बाद सबसे नीचे फिर आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको अपनी कुछ बेसिक डिटेल्स एंटर करनी है, जैसे आपका पैन कार्ड, उसके बाद आपका फर्स्ट नेम क्या है पैन कार्ड पे, पैन कार्ड पे ही आपका लास्ट नेम क्या है, अपनी डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, ये सारी बेसिक डिटेल्स आपको एंटर करनी है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर एक नोटिफिकेशन ओपन होएगी, यहाँ पे सिंपली नीचे आपको गोट इट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये आपके एड्रेस की डिटेल्स दिखा रहा है, तो यहाँ पर आपको सिंपली नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पर ये आपसे आपके पैन कार्ड की डिटेल्स पूछ रहा है, तो पैन कार्ड एंटर करना है। उसके बाद नीचे री एंटर पैन कार्ड में दोबारा पैन कार्ड एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये मेरे से रिक्वेस्ट कर रहा है कि एक एफडी बनाने के लिए पाँच हज़ार रुपये की। अब यहाँ पे मैं इस अमाउंट को ऊपर नीचे भी कर सकता हूँ, मेरी मर्जी है मैं दस हज़ार की बनाऊँ, बीस हज़ार रुपये की बनाऊँ, लेकिन ये मेरे को जो credit card दे रहा है ये एफडी के अगेंस्ट ही दे रहा है, क्योंकि जिस शहर में मैं रहता हूँ वहाँ पे one card की अभी हाल फिलहाल कोई भी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो मेरे को एफडी ही करानी पड़ेगी। तो यहाँ से मैं एफडी का अमाउंट चेंज भी कर सकता हूँ, जैसे कि यहाँ मैं चाहूँ तो पचास हज़ार भी कर सकता हूँ। उसके बाद सिंपली नीचे मुझे कंफर्म एफडी अमाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये दिखा रहा है, जैसे कि मैंने अगर मान लो पाँच हज़ार रुपये की अगर एफडी बनाता तो यहाँ पे ये दिखा रहा है कि ब्याज के साथ यानी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट का ये रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, उसके साथ मेरे को तिरपन सौ सत्तावन रुपये मिलेंगे तीन सौ नब्बे दिनों के बाद। यानी एक तरह से ये बोल रहा है कि आपके आपकी एफडी जो हमारे पास पड़ी है उसके ऊपर हम आपको इंटरेस्ट भी दे रहे हैं और साथ में जो मेरे को लिमिट दी है credit card की वो पाँच हज़ार की एफडी कराने के बदले पाँच हज़ार रुपये की ही लिमिट मिल जाएगी। तो यहाँ पर सिंपली सारी की सारी चीज़ें ठीक हैं। उसके बाद मुझे नेक्स्ट पेज पर आगे बढ़ना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर मेरे को अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना है, तो ये एक रुपया जो है आ, मेरे अकाउंट में एक तरह से क्रेडिट करेंगे वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पे मेरे को पहले अपने बैंक अकाउंट को एक तरह से वेरीफाई करवाना है। यहाँ पर सबसे पहले मेरे को अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा, बैंक अकाउंट को री एंटर करना है, फिर आईएफएससी कोड डालना है, यानी बैंक की सारी की सारी डिटेल डालनी है ताकि ये मेरे बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकें। बैंक अकाउंट वेरीफाई होने के बाद ये आपसे रिक्वेस्ट करेगा कि पाँच हज़ार रुपये की जो आपने एफडी करानी है वो वाली पेमेंट यहाँ पर इनिशिएट की जाए। तो यहाँ पर पेमेंट जैसे ही आप इनिशिएट करोगे पेमेंट आपकी सक्सेसफुल हो जाएगी और आपकी जो एक एफडी है पाँच हज़ार रुपये की वो one card के पास बन जाएगी, जिसके अगेंस्ट में फिर आपको जो है ये प्लास्टिक वाला जो credit card है one card का वो आपके घर पर आपके एड्रेस पर डिलीवर कर दिया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये नॉमिनी की डिटेल पूछ रहा है कि अगर इन केस अकाउंट होल्डर को कुछ हो जाता है तो जो एफडी का पैसा है वो सारा का सारा पैसा ईजिली जो ये one card वाली कंपनी है ये नॉमिनी को दे सके। तो यहाँ पे आप नॉमिनी जिसे ही बनाना चाहते हो उसका रिलेशन सेलेक्ट कर लो, नॉमिनी का नाम सेलेक्ट कर लो, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ डाल दो, नीचे ऐड नॉमिनी के ऑप्शन पर आप इजीली नॉमिनी को ऐड कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये कंफर्म कर रहा है, मतलब ये पूछ रहा है आपसे कि आपका जो एड्रेस है उसको कंफर्म कर दो, तो ये लोकेशन भी दिखा रहा है। तो यहाँ पर सिंपली नीचे फिर आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा आपके वाले जो जो आपको प्लास्टिक credit card मिलेगा one card का, उसका कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर अगर सारी की सारी डिटेल ठीक है, आपका नाम वगैरह सब कुछ ठीक है, तो नीचे सिंपली आपको फिर कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो ये वन credit card है ये लगभग लगभग एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके जो एड्रेस है, जो भी आपने एड्रेस डाला था वहाँ पर डिलीवर कर दिया जाएगा। और आप इस ऐप का यूज़ करके जो भी इनकी फैसिलिटीज़ है one card वाली, वो आप इनके ऐप पे ईजिली सब कुछ यूज़ कर सकते हैं। तो ये था एक छोटा सा एनालिसिस वन credit card के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.